प्रिंट कर सकते हैं तो यह को सबसे पहला कोशिंट आपका राइट सी प्रोग्राम प्रोग्राम पहले से बताया था कि इस प्रोग्राम को फिर से समझाओं यह आप लोगे ने कर लिया था जल्दी से कमेंट करके बताईए नी तो नेक्स कोशिंट पर चलते हैं यस और नो जल्दी बताईए क्या मैं सॉल करके बताऊं यस किसली के रहे हो क्या मैं इसको फिर से सॉल करके बताऊं कर लिया था आप लोगे ने कर लिया था नो ओके तो यह बहुत सिंपल कोशिंट था टू डाइमेशनल एरे का एक एरे लेना है तू डाइमेशनल ही लेना है आराम से आपका हो जाएगा यह अपन अल्रडी कर चुके हैं दूसरा आपका है write a program to print the following pattern अब मुझे बताईए क्या यह दूसरा question आप लोगे ने कर लिया था बलब नैट से तो देखा होगा मुझे नहीं बता पर खुद से किया था या नहीं किया था जल्दी से बताईए क्या दूसरा question बताऊं आपको यह कर लिया था आपने जल्दी कर लिया था क्या मैं सौल करके बताऊं बता दीजिए बाकिन बताईए क्या इसको सौल करके बता दूँ मैं जल्दी से comment करके बताईए यस ओके तो इस questions को पन discuss कर लेते हैं before going to discuss this question this question को discuss करने से पहले I just wish to discuss this one pattern that's what question में discuss कर रहा हूँ because यह जो 10th number का question है उसी के आधार पर आपका यह question भी discuss हो जाएगा first of all I wish to discuss the question number 10 write us the program to print the following pattern, इस pattern को पन print करके देखते हैं ठीक है तो शुरू करते हैं तो देखो ctrl n चलो तो यह pattern जो अपन को बनाना है this one pattern यह जो pattern अपन को create करना है star then double star तो यह pattern एक बार में यहाँ बना लेता हूँ star then here is a star एक बाद स्टार लिखा आपनने फिर एक और स्टार एक और स्टार यहाँ पर तीन स्टार यहाँ पर एक दो तीन चार और भी कर सकते हैं मैंने जो pattern लिया है उसमें मैंने लिया है तीन तक ही लिया है जितना विचावत्ता कर सकते हैं और यहाँ पर इसको space देते हैं यहाँ पर इसको space देते हैं और इन कोई-कोई की space और देना पड़ेगा ओके तो इस टाइप टेक पैटन अपने दिया था एक्जाम में पहले इस pattern को में discuss कर लेता हूं दन जो question number two था उसको अपन discuss करेंगे ठीक है तो यहाँ पर इस pattern को अपन को print करता है तो सबसे पहले चीज़ ध्यान रखेगा यह जो number of line है यह line एक है line 2 है line 3 है तो line के लिए अपने एक loop use करेंगे जो सिर्फ line के लिए represent करता हूं for example मैं ले लेता हूं hash include stdio.h then intman ठीक है अब इसको थोड़ा जंदल बनाते जिसे इंट लाइन मतलब कितनी लाइन आपको चाहिए उस pattern में लाइन कितनी चाहिए तो उसके लिए अपन लिक लेता है pattern में लाइन कितनी चाहिए तो देखो यहाँ पर मैं लिखता हूं message देता हूं printer मैं अपने laptop का charger अटेज कर लेता ह वर इता है क्या अट अटके लेतान कितनी熟 लता है अटेज दीक हिए टेन अट्यूर आपको ऺफर झाले साटझ लेता हज और दम यहाँने वि मैं लेता हैं जाता है अटन Georg कि अब टॉपिए तरॉप्चन तब एक मैंसेज में देडा हूं प्रिंटेंट इंट तब कि इतनी लाइन आपको चाहिए उसको इंटर किजिए उसको अपन क्या करेते हैं इसके नेफ और परसेंट डी कॉमा एंड परसेंट लाइन तो यहां से आपकी लाइन आ जाएगी जैसे मैंने जो बैटन दिया था उसमें मैंने केवल तीन लाइन गी थी आपको अल्ली त्री इतनी लाइन ले देखें लाइन के बाद और अपको बिल्कुल बेसिक से बता रहा हुं फैरन हमेशन measured exam में आता है तो यहां पर तीन लíन है एक दो तो लाइन के लिए लूप प्रेंट करना है तो देखो कैसे लूप आएगा एक लूप के लिए एक वेरियबल ले ले लेते हैं और यहाँ पर लाइन के लिए लेना है तो यहाँ ले लेता हूँ 4 I equals to 0 I less than 2 लाइन यहाँ पर 3 डाला है तो 3 डाला है तो 4 डाला है तो 4 डाला है less than इसलिए लिखा है तो कि 0 से start वरा है suppose लाइन के लिए उपन डालते हैं 3 तो 0, 1 और 2 3 आपकी लाइन हो जाएंगे और यहाँ पर यहाँ क्या जाएगा आपका I plus plus अब इससे क्या होगा इससे तो आपकी लाइन आ जाएंगी तो जैसे आपने तीन लाइन लिए तो तीन लाइन यह लूप तीन बार चलेगा और तीन बार आपकी क्या जाएंगी number of lines आ जाएंगे तो यहाँ तक तो किसी को कोई doubt होना नहीं चाहिए अब आपको pattern प्रिंट करना है तो देखो pattern normal कैसे प्रिंट होगा और space कैसे देंगे यह दोनों बहुत important चीज़ें एक बार में बीना space देखे आपको यह pattern प्रिंट करके बताता हूँ पर्स बार लूप चल रहा है तो एक बार आपका यह start प्रिंट हो रहा है तो दो बार चल रहा है इसका मतलब i की जो value उतनी बार आपका यह print हो रहा है तो एक और variable ले लेते हैं comma j एक और loop लेते हैं 4 और यहाँ पर जो अपन ले रहे हैं j is equal to 0 से start करते हैं और j की value क्या ग्रावर क्यों रखी क्योंकि i आपका जब 0 है तो आपका एक बार print हो रहा है जब 2 है तो दो बार इस तरीके से आपका print होगा इसको में लिखता हूँ j plus plus और यहाँ पर लिखता हूँ printf star यहाँ ने star को print कर दिया है और star को print करने के बाद यह वाला loop के वाल स्टार को print कर यहां तक क्या हुआ यहां तक क्या हुआ यहां तक प्रिंट होगा लेकि इस पिरामिट टाइप का नहीं बनेगा देखो जैसे बनाता हूं मैं इसको सेव कर दिया इसको मैं कंपाइल करता हूं इसको एक बार मैं कंपाइल करता हूं और यहां देखें इंटर लाइन नमबर जिसे अपन तीन इंटर किया तो आपका तीन प्रिंट हो रहा है लेकिन यह पिरामिट में नहीं आ रहा है आप कोई बता सकता है पिरामिट में लाने के लिए क्से पर लगा घंए बढ़े एप दिए आपर एपर इस पेश्ट देना पड़ेगा वेरी गुड इस पेश्ट किस तरीके से देंगे कहां कुछ लूप डालना पड़ेगा कैसे करेंगे जो फोस्ट लूप चलाया है फूर्टीन नाइन के बाद यहां पर यहां पर यहां पर बता सकते हैं आप बैदे 4 4 लेग देता हूं यहां पर k for example ठीक है यहां पर लिखने हैं 4 yes then k is equals to i लेंगे k equals to i लेंगे okay then k less than lime less than lime करेंगे yes sir okay then k plus plus k plus plus okay और inside it अब चाओ तो bracket बनाओ अब चाओ तो मत बनाओ गर एकी lime लिखने हैं तो सिर्भी space देखें printf space देदें यहां पर yes sir space इतना सा भी देखेंगे तो क्या यह काम करेगा yes sir देखो अब इसमें हो क्या रहा है very good weather इसमें iq value जब 0 है तो सबसे पहली बार आपके कितने space आएंगे 0 से लागार line तक line कितना आपका suppose line 3 है तो 3 space आएंगे फिर iq value 2 हो जाएगी तो 2 से 3 फिर iq value 3 हो जाएगी तो 3 से 3 तो जैसे जैसे iq value बढ़ेगी प्रिंट करने से पहले में एक बार और यहां यह प्रिंट करने से पहले में एक बार थोड़ा सा प्रिंटफ देता हूं । फ्रिंटफ पैर्टर्ण जैसे इस स्लेशन स्लैशन कुपान करते हैं तो तो आपके पास यह सही आंसर है बस difference यह है कि यहाँ पर जो यह स्टार्र प्रिंट हो रहा उसमें एक space देते हैं तो यह सही हो जाएगा देखो आपका वही pattern में जो आपने देखा था simple सा इसी तरीके का आपका pattern आ रहा है यह समझ मैं सबको किस तरीके से हो रहा है देखो यहाँ पर सबसे पहले अपने क्या किया यह वाला जो code है यह space provide करा रहा है यह वाला code star को print कर रहा है और यह वाला लूप number of line को print कर रहा है यहाँ पर number of line अगर में तीन की जगा सपोच 5 डालूंगा तो यह इस तरीका का pyramid बनेगा यहाँ पर number of line अगर 5 की जगा में डालता हूं 10 तो देखो इस तरीकी का pyramid बना तो जितनी number of lines आप चाहें उतनी number of lines आप print कर सकते हैं क्या यह सोजबा है आपको yes sir comment करके बताएए बाकी लोग जो भी जुड़े हुए है around homin student with us 9 10 student जो हैं को जुड़े हुए हैं सभी लोग please comment करके बताएए yes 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 okay very good so तो यह मैंने पहले इसलिए बताया क्योंकि अब जो मैं आपको question number 10 बताऊंगा this is your question number 2 sorry यह जो question number 2 बताना है इसको बताने के लिए मैंने आपको पहले वो बताया है तो किसी भी pattern को print करने के लिए पर उसको टुकडों में बाट सकते हैं यहां पर number of line कितनी है एक दो तीन चार और पांच टोटल कितनी लाइन है पांच लाइन आपकी आ रही है पांच की जगा आप इंटर दर नमबर ओफ लाइन यह भी कर सकते हैं फिर आपका क्या हो रहा है एक बार आपका आ रहा है दो और स्पेस भी आ रहा है सब में तो इस स्पेस के लिए तो वही कोड़ लगेगा जो अभी वैदर ने बताया था कि एक बार आपका प्रिंट हो रहा है किसी ने इसको कुछ से try किया था बिना किसी वैब के yes sir हो गया था ये yes sir हुआ था बट confirm नहीं कि सही है अगलत okay बाकी students का कुछ comment बताईए बाकी किसे ने किया था या नहीं किया था yes or no message में बताईए क्या बाकी किसी से हुआ था ये question नो रहूल के रहा है रहा है नो बाकी इस्ट्टॏंट नो और नो चलो तो बने पता दो को और को कॉंसेट समझना कॉंसेट आप समझना इसको दो-तिन टुकड़ों में हमाने करेंगे तो आपको बिल्कुल समझाएं, not sure if it is, एक student ने क्या question message post किया है, एक student ने लिखा है, not sure if it is right or not, as it I had error when I had executed, ओके से नेश, देख लेते हैं, क्या हुआ होगा, चलो, इसको अपन प्रेंट करते हैं, तो pattern क्या है, देखो, new, control and कर लेते हैं, और इस वाले को मैं as it is copy कर रहा हूँ, क्यों copy कर रहा हूँ, क्योंकि आपको concept अभी याद रहेगा, इसलिए इसको मैं copy कर रहा हूँ, अपन को print क्या करना है, suppose यहाँ पर आएगा 1, यहाँ पर आएगा 2, 3, 2, यहाँ पर आएगा 3, 4, 5, 4, 3, और यहाँ पर आएगा 4, 5, 6, 5, 4, नहीं, 4, 5, 6, 7, यहाँ आएगा ना, 2, 3, 2, 3, 4, यहीं था, एक बार देख लेता हूँ हमें pattern, yes, 3, 4, 5, ठीक है, यह pattern है आपका, so 7, 6, 5, 4, यहाँ पर यहाँ आएगा, और फिर यहाँ पर आएगा आपका 5, 6, 7, 8, 9, 8, 7, 6, 5, तो यह आपका pattern है, इसमें और भी line अपन प्रिंट कर सकता है, ना, that is not any tough, और कोई rocket science नहीं है, it is very simple, इस pattern को अपन को प्रिंट करना है, तो और भी line अपन इसमें ले सकता है, तो simple सा अपन इसमें ले रहे हैं, देखो आगे किस तरीके से इसको अपन करें, यह ठीक है, number of line पूछ लिया, pattern लिख लिया, यह number of line कर दिया, यहाँ तक इसपेस दे दिया, यहाँ तक तो अपन को कुछ करना नहीं है, यहाँ पर अपन क्या प्रोड़ कर रहे हैं, यह जो loop है, यह simple सा space प्रोड़ कर रहे हैं, ठीक है, और यह वाला जो loop अपने, प्रेंट कर रहे हैं, दूसरी बार 2 और 3 प्रेंट कर रहे हैं, फिर 4, 5, 6 फर 6 प्रेंट कर रहे हैं, जिसे हम एक variable लेता हूँ, int p ले लेता हूँ p equals to 0 assign कर लेता हूँ और यहाँ पर एक loop लेता हूँ 4 कोई भी variable ले सकते हैं आप चाहें तो k ही ले ले because k आपका इस loop के बाद वापिस face initialize हो रहा है तो k ले लिया k equals to minus 0 कर दिया और k के value कब से होनी ची k के value होनी ची आपकी less than equals to i कर दिया क्योंकि i के value 1 है तो 1 print आ रहा है i के value 2 है तो यहाँ पर 2 value print आ रहा है i के value 3 है तो यहाँ 3 आ रहा है बाकी अभी ultra reverse वाला भूल जाए एक मिर्ट के लिए एक मिर्ट के लिए इसको image करें कि 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 5, 6, 7, 8, 9 यह किस तरीके से आएगा वो अपन देखते है ठीक है फिर अपन दूसरे वाले पहेंगे कि इसको कैसे प्रिंट करने तो यहाँ पर आपने लिखा k equals to 0, k less than equals to i कर दिया और यहाँ पर मैं कर देता हूँ k plus plus और इस लूप के अंदर में करता हूँ p plus plus p की value मैं 0 थी इसको 1 कर दिया और printf मैंने कर दिया p percent d, p को print कर दिया देखो p की value पहले 0 है यहाँ पहले plus plus हुआ 1 होगा p अपका print हो गया और जैसे ही यह मेरा p print हो जाते है जितने number of p print हो जाते है yes, कुछ कहना चाहते हो sir, end पहले आएगा क्या ने ने, इस कहने आएप नहीं कर रहे है यह print कर रहे है end तो तब करते हैं जब आपन कोई value लेते हैं ले तो रही नहीं है अपन ठीक है yes sir, okay, thank you so यहाँ पहले लिखा आपन ने अब अपको हो जाएगा file, save is second, midterm, question, two, dot, c इसको अपन compile करते हैं semicolon, रगा लेते हैं और इसको run करते हैं enter the line, suppose अपन पांस लाइंटर करते हैं तो लोगो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस फिर last में कुछ आ रहा है 11, 12, 13, 14, 15, तो जितनी लाइन आपन एड़ करना चाहिए उतनी हो रही है तो एक आ रहा है, एक के बाद दो, तीन आ रहा है, दो, तीन के बाद चार, पांच, छे आ रहा है, चार, पांच, छे के बाद साथ, आट, नो, आ रहा है, इस तरीके से आपके से शुरू हो रहा है, इस इस इन पॉर्टेंट, ये चीज़ आपको फिर से नोट करने पड़ेगी, देखो, जो मैंने प्रिंट किया, उसमें मिस्टेक है, अपन हाफ, देखो, प्रोग्राम तो मैं बना दूँगा, पर पहले समझें, हाफ क्या रहा है, एक आ रहा है, फिर आपका रहा है, दो, तीन आ रहा है, पिर आपका रहा है, तीन, चार, पांच, पिर आपका रहा है, चार, पांच, छे, पिर आपका रहा है, सा 6 से एक 5 सी शुरू रहा है. यसी यह 5 है, तो 5 से कम 3 सी शुरू हुरा है. और यहाँ पर 2, 3 यह जलोर 2, 3 सी शुरू हुरा है. आदेखें, यह 2 फिर 2, 3 यह 3 तक पहुंच गिया था. तो यहाँ पर 3 सी शुरू हुरा है. नेक्स वाला जो पॉइपंट था. तो दो तीन फिर ये तीन से शुरू हुआ फिर तीन चार पांच तो ये चार से शुरू हुआ फिर चार पांच छे साथ तो ये आपका पात से शुरू हुआ तो यहां जो शुरू हो रहा है वो जस्त पहला वाला जो शुरू हा उससे एक एक्स्रा शुरू हो रहा है दो है तो तीन से शुरू हो रहा है तीन हो तो चार से शुरू हो रहा है तो यह कैसे होगा वो अपन देख लेते हैं इसका कैसे आएगा दोगों मैं I will try कि आपको मैं छोटे-छोटे टुकडों में समझाओं ताकि आपको concept सुना है पूरा program लिखने हैं मुझे एक मिट लगेगा और I wish to कि I will explain you with the pieces पीस में मैं आपको समझाना चाहता हूं तो यहां पे आपका P पहले print होता गया है अब हर बार में क्या हो रहा है पी की value अलग-अलग print हो रही है अब इसको उसके साथ जोड़ रहा हूं अगर मैं इसको इस तरीके से नहीं print करता हूं तो आप मेरे पाद जो value आ रही है वह किस तरीका रही एक दो तीन आ गया फिर तीन के बाद यह चार से शुरू हो रहा है ज यही अपना plus point है इसी के साथ जो next half point है वो अपन यहां जोड सकते हैं next half point कैसे जोड सकते हैं let's have a look अब देखें next half point है किस तरीके से जोड़ेगा तो यह वाला जो print है यह आधा portion print कर रहा है अब आगे वाले half loop में अगर मैं करता हूं four k is equals to zero k less than two line ठीक है और यहाँ पर मैं 0 से शुरू करो या फिर मैं k equals to 1 से शुरू करो एक कम करना है क्यों करना है अगर आप इस pattern को देखेंगे तो suppose अगर यहाँ पे पहले half में 2 है तो अगले half में केवल 1 आ रहा है इसके पहले half में 4 है तो अगले half में केवल 3 आ रहा है तो मतलब जो half part portion है उसमे number of जो number आ रहा ह वह हैं उससे एक कम आ रहा है पहले हाफ में जो बना हुआ है यहां पर देखें यहां पर इसको एक कम करना है तो इसको के को लेता है यहां पर में लिखता हूं वही बैले को क differenti नहां है P nuances मैनेस कर लेता हूँ क्यों कि यहां पे प्रिंट हो सब्रॉज यहां पे आपका प्रेंट हो गया three जो आप आ रहा था ये जो आ marc Beeह न सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसलिए प्रेंड करना चाहते थे इसलिए को पी देखते हैं क्या होता है इस लूप से आई जिस कंपाइड रन इत तो यह वैल्यू तो कुछ और ही आ रही है दास एक दो तीन दो एक पांच लेट्स एव लुक क्या दिक्कत होगी है आप अपर आप ओके तो सबसे पहले पी आपका वन था यहां पर एक दिक्कत आगी है आप टू दा लाइन नहीं करना पड़ेगा जो आई के वैल्यू है तो आई के वैल्यू से अपन करेंगे अब देखो यहां पर मुझे आई तक चला ना क्योंकि आई जब सबसे पहले आई के वैल्यू वन है तो अंदर वाला लूप वन तक चलेगा और यह उतनी बार प्रेंट होगा तो यहां मुझे आई करना था तो यहां पर मैं 0 करके लेस देन भी आई कर सकता हूं एक बार चेक कर लेते हैं इसको वन दो दो तीन दो दो तीन चार पांच चलो यह प्रेंट हो गया देखो एक्जाक्ली वही आ रहा है जो अपन करना चाह रहे थे इसको एक बार और रन करता हूं पांच की जगा छे लाइन देता हूं तो देखो एक्स टैम वैल्यू आ रही है तो जितनी जितनी वैल्यू आती जाएंगी उतना आपकी वैल्यू बढ़ती जाएंगी यह आपका पिरामीड नुमाइस लिए नहीं आ रहा है क्योंकि नमबर ऑफ स्पेज जो है वो उसके अ एक और सॉल्यूशन कर सकते हैं वी और यहां भी अपन चाहिए तो स्पेज दे सकते हैं देखें अब क्या आता है तो अब भी वहीं यहारा तो यह केवल इकाई के दाही जो आपका अंक है इकाई का केवल उसी के लिए अच्छा रहेगा उसके बाद जो है वो पैटन अपक बिगड़ रहा है तो कोई बात नहीं जो एक्जाम में दिया था वो तो हो गया अपना चलोई हो गया तो किस तरीके से हुआ देखें इसको अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहां पर यह वाला जो लूप है इस फोर दे स्पेस जो यहां पर आगे स्पेस आ रहा है यह व और यहां पर आ रहा था नाइन टैन एलेवन त्वैल और सम्थिंग लैग दा तो यह आपकी वेल्यू जो नेक्स वेल्यू प्रिंट होने चीए थी वो तीन से शुरू ने थी जबकि यहां से चार से शुरू हो रही थी तो अपनको कम करना है तो उसके लिए अपने क्या कि रहना है कि मैंने 0 रखी फिर कि यह लेज दन आई रहा है यहां पर एक्स पर दोनंबर फिरिंट हो रहे है तो यहां पर तीन नंबर प्रिंट हो रहे है अगले हाफ में उससे एक नंबर कम प्रिंट हो रहा है इसलिए इसको अपने के लिए लेस देन आए ले लिया और इसको अपने प्रिंट कर दिया ये प्रिंट करने के बाद ये वाला ये प्रिंट कर दिया और जैसे ही प्रिंट हो जाता है अपने न्यू लाइन ले लिए और बस पैटन आगया, it is for first half, first half मतलब ये एक 2-3-4-5-6-4-5-6-7 जो कि increment आपका कर रहा है, increment कर रहा है, और ये वाला जो प्रेंट कर रहा है it is second half, जो कि आपका decrement कर रहा है, तो बताइए मुझे कि आप लोग को थोड़ा बस समझ में आया है नहीं आया है यह पैटन, क्या पैटन सोंझ में आया आपको यस और नो कि जल्दी से कमेंट करके बताएं क्या यह पैटन आपको सोंझ में आया यस और नो छलो बहुत बढ़िया और यह एक पर मापको संसे आगया होगा आम इसको शेयर भी कर दूँगा आप आप लोग प्लीज देख लिजीगा, तो it is very simple, अब suppose अगर मैं आपको यह question दे नहीं रहा, अगर यह पूछ रहा हूँ, suppose अगर मैं आपको ऐसा question दे दूँ, for example, कि एक star और जैसे previous वाला था, इसी question को अगर थोड़ा modify करना हूँ, जैसे इस example मैं में लिख रहा हूँ, star, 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 क्या इसको मुझे print करना है तो, क्या आप इसको print कर सकते हो, yes or no, क्या इस pattern को print कर सकते हो, बदाएए क्या इस pattern को print कर सकते हैं आप, yes or no, try, try, देखो, इस पे भी 2 हाप होंगे, यह वाला portion एक loop से होगा, यह वाला portion अगले loop से होगा, ठीके, पर यहाँ अलग हो रहा है, यहाँ पर एक बार में 10 space है फिर 4 space है 10, 9, 8 यह space कम होता जाता है पर यहाँ पर पहले space बहुत कम है फिर space जादा है फिर space जादा है तो जो concept अपने यहाँ लगा है वह concept आपका reverse लग जाएगा क्या लग जाएगा? reverse लग जाएगा तो आपका यह वाला pattern प्रिंट हो जाएगा जैसे इस concept को अपने लगा है वह concept आपका reverse लग जाएगा तो यह वाला pattern बन जाएगा तो please आप इस pattern को try करेगा तो I hope आपको इस वाला pattern आएगा अच्छी तरीके से So I will remove it तो यह आपका एक portion हो चुका यहां तक अगला एक और question जो मुझे बताना है प्रोग्राम को reverse then element of an array क्या यह प्रोग्राम किया था आपने एलिमेंट एरे के एलिमेंट को reverse करना सबने कर लिया था Yes or No क्या एरे के एलिमेंट को reverse करना सबने कर लिया था जल्दी से कमेंट करके बताईए Yes or No वैदा ही किया Yes तो वैदा ही आपने single array से किया था या multiple array लिया था No doubt जिसने वैब पर ढूड़ना उसको पता चल गया होगा पर खुद से किया था या नहीं किया था बाकिश्रेंड reverse and array किया था या नहीं किया था जल्दी से बताईए राहूल और कौन-कौन जुड़े हुए है अपने साथ चारवी हर्शिल हिमान्शु जोती मानवेंद्र प्रकाश राहूल भोड़ना था कोई सैनेश सोनिया फुशा आप लोगों मेरे आवाज आ रही है तो बताईए यह कोशन सापने किया था या नहीं किया था यस और नो कि जल्दी से कमेंट करके बताईए मैं सॉल कराऊं इसको कौश्चन नमर थ्री को सोनिया के रिए नो किसके लिए भई कोश्चन नहीं किया था आपने सोनिया चलो इस कोश्चन को मैं एक मिट बताता हूं आप समझ जाएंगे किस तरीके से कोश्चन है कोश्चन नमर थ्री कॉंसिप्ट अगर आपको सुझ में आ गया तो सारे चीज़े क्लीर हो जाएंगे देखो सपोज कोई एरे दे रखा आपको उसकी वैल्यू सपोज वन यह कोई वैल्यू दे दी अपने कोई भी ओने कितने एक दो तीन चार पांथ शे Diamond है इसका जब रिवर्स करेंगे तो यह कितना हो जाएगा यह जाए oh औ-안 प्र आपका four seven ंठिर आपको हो जाएगा five eight अगयन ठिर आपको जाएगा seven eight 4512 तो reverse and area का मतलब क्या होगा area के अंदर जितने भी element पड़े हुए है वो element आपके reverse हो जाने चाहिए invert हो जाने चाहिए तो यही अपन को करना है तो एक बार करते हैं let's see किस तरीके से करेंगे तो देखें यापर किस तरीके से होगा hash include stdio dot h और यहाँ पर अपन ले लेता है int man और यहाँ पर देखें क्या कर रहे हैं पहले कहरे लेता है int x जिसकी साइज अपन लेता है 10 लेता है और इसके लिए पर i variable लेता है और मैसे देता है printf enter the 10 elements of an array array के क्या करिए 10 elements को enter करिए उसको पर फोर लूप में चलाएंगे 4 i is equals to 0 i i equals to 0 i less than to 10 क्योंकि 10 elements लिए हैं then i plus plus और इसको पर देंगे scanner %d comma and %x of i तो यहाँ पर अपने बाद 10 elements आ गहे हैं अब इसका message भी देते हैं जोको अगर single line होती है तो आपको यह body बनाने के जरूत नहीं है single line में कभी बादी बनाने के जरूत नहीं होती है आप खुड़ा सा space के साथ देंगे तो यह लूप के अंदर ही count होगा ठीक है यह पता होना चाहिए आप लोग को चलो एक और लेते हैं message देते हैं printf the elements of an array array के क्या क्या elements से देखें आप अपन print कर लेते हैं उसको पहले print कर लेते हैं for i equals to zero i less than to 10 then i plus plus और इसको print कर लेता है printf %d slash t comma x of i तो यहाँ पर क्या होगा सारे जो elements से वा जाएंगे तो अभी तक इसको पूरा नहीं किया है इसको एक बाब मैं print करके बताता हूँ file save is second mid term question number three dot c compile कर लेते हैं इसको ओके printf चलो इसको compile किया बने run किया enter the 10 elements अब उसका reverse आना चाहिए जहाँ पहले 10 आ रहा है वहाँ पहले 21 आना चाहिए उस तरीके से आपके value आना चाहिए अपना question क्या है अपना question ही है कि reverse करना है ठीक है तो यहाँ पर एक message दे देते हैं अपन अब बताओगे क्या करना पड़ेगा रिवर्स करना चाहते हैं वेदे आप बताओगे किस तरीके से रिवर्स करें इसको अब बताओगे क्या करना पड़ेगा reverse करने कली कोई भी बताओगे क्या yes sir, four loop का यूश करेंगे four loop का यूश करेंगे ठीक है अब क्या करूँ बताओ sir, i is equals to i is equals to 10 minus 1 10 minus 1 ओके sir, i greater than is equals to 0 i greater than equals to 0 और i minus minus i minus minus तो वेदर ये तो आपने केवल उस एरे को पीछे से प्रेंट कर दिया ऐसा किया है sir, reverse ही तो करना था reverse करना है इसका मतलब ये नहीं कि उसको reverse print करना है मैंने ये थोड़ी लिखा था reverse print करना है reverse करना है मतलब elements सारे change करने the question is that we need to reverse then element मतलब first जो है वो last में चला जाना चीए second last वो second first में चीए जो order था हो पूरा उल्टा save हो जाना चीए area को जो आप print करोगे तो पूरा उस तरीके से से हो जाना चीए so आप जो बता रहे हो we simply print the elements in the reverse order वो तो आराम से print हो जाएगा first को आप last से उठा लो गए that is not my question समझ मैं आ रहा है क्या पूछ रहा हूं मैं वेदाई okay sir तो किस तरीके से करेंगे रिवर्स कुछ आइडिया है कि सिंगल एरे से कि बताए कि चलो मैं बताता हूं ध्यान से सुनिएगा देखो कि अपन क्या करना चाहते हैं जो आरह है और एक्जामपल यह आपका आरह है तो अगर यह कि वे i't element है तो i't element किससे रिफ्रेस हो चाहरा है जो second last element है कैसे से रिफ्लेस होना छीğिए next second last element तो मैं यह कह सकता हूं मैं की कह करnat चाहता हूंया मैं western loop लगाऊंगा उसको लगाने से पहले या अनधर की कोंडिंग बता रहा हूं क्या मैं dobre करना चाहता हूं कि यह x of i है मनद जीरोत element है वो एक variable लेता हूँ temp नाम का tmp temp और यहाँ पर क्या करता हूँ यहाँ पर मैं लिखता हूँ पहले tmp temp is equals to x of i suppose x of i में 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 अगर 0 है तो 0th element जो है वो आपका इसमें आजाएगा then x of i में में जो value assign करेंगा वो x of total number of elements total number of elements किता है last element कौन सा है दसवा element है 10-i for example i के value 0 है तो 10 element इसमें आएगा suppose i के value 1 है तो देखो अभी i 0 से शुरू करें तो यह 9-i कर देता हूँ 9-i क्यों कर रहा हूँ because मेरे total element 10 है तो i के value में 0 से शुरू कर रहा हूँ तो 9-0 तो 9 ही आएगा तो 10-1 element किसमें आजाएगा पहले element में आजाएगा फिर i के value 1 हुई तो 8 element किसमें आजाएगा पहले element में आजाएगा और उसी के साथ जो x of 9-i है उसमें किसके value डादूंगा temp की क्योंकि temp में क्या पढ़ा हूँ पहले element पढ़ा हूँ तो यहाँ पे एक loop चलेगा i equals to 0 अब 1 से भी शुरू कर सकते हो 1 से शुरू कर दोगे तो इतनी कुछ रामाइंट करने के जरूरत नहीं है यहाँ में सीदा 10 लेख लेता हूँ तो i के value कर अब में 1 से शुरू करूंगा तो 10-1 0 तो जीरो ते एलिमेंट कहा आ जाएगा 1 में आ जाएगा तो यह थोड़ा सा 0 से रहन देते हैं 0 से आपका convenient रहेगा इसको भी कह सकते हैं कोई दिक्कत X of I equals to 9-I हो गया यह चीज़ी होगी I equals to E हो गया यह कब तक कब तक अबन करना चाहें तो that is important for that क्या करें क्या करें क्या करें बताओ कब तक करना चाहेंगे ओके वे डू मन मोर थिंग लट्स हैव लूक इसको थोड़ा सा चेंज करते हैं यहां पे एक वेरिबर रहा ले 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 लेता हूं मैं कॉमा जे ठीक है और यहां देखो फोल लूप में क्या करता हूं i equals to 0 कॉमा j is equals to last 10 elements नाइन कर लेता हूं यहां पर condition आ जाएगी और यहां पे मैं करूँगा i plus plus और यहां पे मैं करूँगा j minus minus ठीक है यहां पे मैं 10 मैं कर दिया x of i इसमें मैं कर देता हूं x of j तो मेरा comparison हो जाएगा और कुछ नहीं किया है ना don't worry समझ में आ जाएगा अभी क्या कर रहा हूं देखो i equals to 0 तो यह 0 अलिमेंट इसमें आ गया j equals to 9 तो यह 9 अलिमेंट है सबसे पहले फिर x of i x of 0 में क्या आ जाएगा x of 9 अलिमेंट आ जाएगा x of j तो टैंप में क्या था x of 0 पहले अलिमेंट कितमें आ जाएगा x of j x of j क्या मेरा 9 तो इसमें चला जाएगा तो यह कुछ इस तरीके से होगा कि मारकर कोल देता हूं कि इस तरीके से होगा दिखो ध्यान से समझे यह 12 नमर का अलिमेंट है जीरोत अलिमेंट और यह आपका 123456 यह आपका पांचो नमर का अलिमेंट तो यह पांचो नमर का अलिमेंट 0 नमर पे आ गया और यह वाला अलिमेंट कहा आ गया यहां आ गया यह कब तक होता रहेगा यह वाला अलिमेंट इससे चेंज होगा और यह वाला element इससे चेंज़ होगा कब तक चेंज़ होगा जब तक i के वेलिए छोटी किससे j से क्योंकि j जो है वो यहां से हो जा रहा है आई यहां से हो जा रहा है तो बस हो गया comparison जब i जो है वो j से छोटा है एक बार इसको मैं save is कर लेता हूं देखता हूं यह काम करता ह है यह नहीं कहता है सेवेज सेकेंड मिट्टम कुश्चन नंबर त्री अच्छा त्रीक सेव तो कर रखाता है इसको कोई बार ने फिर से कर लेता है और यह करने के बाद वापी सपन एरे के एलिमेंट कर लेते हैं Ctrl-C Ctrl-V now I just run it save compile it अच्छा नाम क्या दिया है मैंने टी एंपी टैम्ड ओके सेमी कॉलंग नहीं जोड़ा सेमी कॉलंग जोड़ दिया अब क्या बोल रहा है अंडिपेंसिपल प्रिंट अप्रिंट अप्रिंट एफ printf plus okay okay so let's just compile it zero error then enter the ten elements of an array one two three four five six seven eight nine and ten तो बताईए क्या सभूझ में आ रहा है देखो इस टाइप का आपने पहली बार को देखा होगा कि iJ अपने एक साथ variable लिए है यह अपने लिया है यह लिया है क्या यह concept सुन में आया नहीं है जल्दी से बताइए पर इस class को अपने फिनिश करते हैं कल बाकी question देखे new topic पढ़ेगे tell me क्या यह concept सुन में आया आपको सुटीज बेरी सिंपल कॉंसर्ट नथिंग अनिधिंग अल्थ तो यहां तक तो अपने एरे लिये हैं यहां पर उसको प्रेंट किया है यहां पर अपने उसको में रिवर्स कर रहे हैं तो यहां पर रिवर्स किस तरीके से हो रहा है लास्ट अब देखो आपकी दिमाब कोश्चन आने चाहिए 10 element है आप इसको 9 कर दो तो मैं 9 कर देता हूं even odd कलाफ़डा तो नहीं पड़ेगा सर करके देख लेते हैं even odd कलाफ़डा तो नहीं है तो इसको मैं एक बार 9 करके देख लेता हूं इसको 9 element करूंगा तो यहां पर 8 करना पड़ेगा चलो इसको मैं compare रन करके देखता हूं तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो नो आट नो आट साथ से पांच चार तीन दो ही किया गया पर यहां scanf दस बार क्यों चल रहा है अच्छा यहां 10 element लिख दिया इसको मैंने 9 करना पड़ेगा ओके चलो आप इस compile करता हूं तो यह इवन के लिए भी काम कर रहा है और के लिए इवन और दोनों के लिए काम कर रहा है यह important question है यह question मुझे पूछा भी क्या था वन आप माई PhD इंटर्व्यू उन्होंने मुझे पूछा था सब्सक्राइब कोशिश करें इस question को समझने की बाकी बहुत सिंपल सिंपल कोशन ने खुश नहीं है अच्छा एक लास्ट कोशन यह वाला कर लिया था आपने कोशन नुम्बर 6 binary number को एक्जाडेसिमल नंबर में करवेट करना यह वाला कुशन हो गया था क्या जल्दी से बताईए converting the binary number into the hexadecimal yes or no क्या यह question हो गया था आपका converting binary number into the hexadecimal number yes or no whether I carry yes बाकिया स्ट्रेंड आपने कर दिया था किसी भी binary number को hexadecimal में किस तरीकिसे convert करते हैं कर दिया था क्या आप लोगोंने yes okay बहुत बढ़ बढ़ा अगर यह आपने कर रहा है तो अच्छी बात है पर literally मैं आपको बोल रहा हूं इन 10 question में से अगर आपने एक भी question कुछ से बनाया होगा तो आप कुछ सीखे हैं अगर आपने net से देखा होगा या आपके friends से पूछा होगा तो that is not useful marks मिल जाएंगे आप पास हो जाओगे पर आपको सीखो गे निए ठीक है so thank you very much